नमस्कार प्रादिस्टिक समाचार के साथ मैस्तानु सर्मा प्रधान मंत्री नरिद मोदी ने आज सुभर नव निर्वित संसद भवन राश्टी को समर्पित किया। सेंगोल को स्थापित किया और प्रधान मंत्री नरिद मोदी और लोग सभा अध्यक्ष ने सर्वधर्म प्राथना सभा में भी हिसा लिया। प्रधामति नरिद मोदी ने युवाओं में एक भारत शेश भारत की भावना को ताकर देने के लिए युवा संगम के अनुठे प्रयासों की सराना किया है। आज आकाशवानी से मन की बात कारिक्रम में राष्ट को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि देश की एकता और विवित्ता को ध्यार में रखते हुए शिक्षा मंत्राले ने इसकी पहल की है। श्रीम मोदी ने कहा कि युवा संगम का उदेश लोगों के बीच संपक को बढ़ावा देना और देश के युवाओं को एक दूसरे के साथ परस पर घुलने मिलने का आवसर प्रदान करना है। अलग-अलग राजियों के उच्छ सिक्षा संस्थानों को इस से जोड़ा गय प्रदान मंत्री ने कहा कि युवा संगम पहल के माधियम से युवा दूसरे राजियों के सहरों और गाओं में जाते हैं जिससे उन्हें अलग-अलग तरह के लोगों से मिलने का मौकर मिलता है। प्रदान मंत्री ने युवा संगम के में भाग ले चुके दो युवा को अ जाने पर कृतकिता प्रकट की फ्री मोधी ने कारकिस वतमता संग्राम में जतीय लोगों की योगदान को दसाने वाले दस संग्राले की स्थापना की जा रही है इनमें कॉलकता के विक्टोरिया मेमोरियल में विपलवी भारत ब्रिका जलियावाला वाग समारक का पुन उधार देश के पूर्व प्रधान मंत्री को समर्पित प्रधान मंत्री संग्राले दिल्ली इस्थित राष्टिय समर्समारक और पुलिस समारक सामिल है उन्होंने कहा कि पहली बार देश के सभी संग्रालेओं से जुड़ी अवश्यक सूचनाओं को संचालित किया गया है और अब यहां ओनलाइन उपलब्ध है स्री मोधी ने लोगों से हैस्टेग म्यूजियम मेमोरिस के साथ अपनी तस्वीरे साजा करने की अपिल की उन्होंने कहा कि लोग ऐसा करके भारत के धविशाली संस्कृती के साथ अपने जुड़ाव को और प्रगाड कर सकते हैं अपर स्यांग जिलाव उपायक्त हागे लेलियां ने सरकारी अधिकारियों और बाने के वांग के सदसों के साथ कौमकर में नव निर्मित पोवे प्रसासने का सरकल का दोरा किया पोवे सरकल कौमकर के सेरिंग, रेसिंग, सीजर और बुद्दांग गाओं की जरूरतों को पूरा करेगा जिलाव उपायक्त ने पोवे के लोगों से सतक रहने और गाओं के संप्रविकास के लिए एक दूसरे का सहीयोग करने का आवान किया बाने केवां के सदस्ते ने गाओं के मुद्दे जैसे पानी बिजरी, उचीत जल निकासी के साथ सीसी सड़क के निर्मान और अनिय च्छे बिंदो ग्यापन भी प्रस्तुत किये जिला उपायुग ने हाल ही में हुए AISSE और CBSE परिक्षा में अपर सियांग के सरकारी स्कूलों के खराब सेक्षिनिक प्रदेशन पर भी चिंता वेक्त की स्वास और परिवार का लियान मंत्री डॉक्टर मंसुग मानविया ने फार्मसूटिकल उद्योग के तीजी ते विकास की सराना की है उन्होंने वैस्विक सरपर भारत के महतों को बना रखने के लिए किफायती भी निर्मान गुर्वत्ता और अनुसंधान की अवस्क्ताप पर बल दिया नईदिली में आज दवा और चिकिसाव करन छेतर पर आठवे अंतराश्य सम्मेलन के दूसरे दिन घरिलू फार्मसूटिकल उद्योग के प्रमुख कार्यकारी अधिकारियों के साथ गोल में जो बैठकी अधियक्स्ता करते हुए श्री मानविया ने यह बात कही उन्होंने ही धारकों से उत्पादन से जुड़ी तोचसाहन योजनाओं और आगामी ड्रग पारकों के सकारात्मक प्रभाव का उलेक करते हुए मौजुदा आउसरों का लाव उठाने को कहा ड्र मानविया ने मुल्य नेधारण न्यामक निती और रनितियों पर सुझाव देने को भी कहा इसे के साथ यह समाचार बुलेटिन समाफ हुआ नमस्कार